हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ गाजर और शकरकंदी के हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत जल्दी बन जाती है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने आधा किलो शकरकंदी और आधा किलो गाजर लिया है। इसके छिलके उतार के इसे अच्छी तरीके से साफ़ करके छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। गैस के ऊपर एक कुकर रखेंगे, इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। घी गर्म होने के बाद कटे हुए गाजर इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब जो शकरकंदी कट करके रखी थी, उसे गाजर के ऊपर रख देना है। इसे मिक्स नहीं करना है, इसे सिर्फ़ गाजर के ऊपर इस तरीके से रख देंगे। कुकर के कैप को बंद करेंगे और इसमें एक सीटी आने देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। एक सीटी के बाद गाजर और शकरकंदी अच्छी तरीके से पक गए हैं। अब एक इस तरीके से आलू मैशर से इसे अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक कप दूध ऐड करेंगे। ये नॉर्मल दूध है। अगर आप दूध का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप चार बड़े चम्मच मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें तीन बड़े चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर देंगे। अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। मैंने ड्राई फ्रूट कूट करके लिए हैं। मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और पम्पकिन शीट लिया है। आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड करेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। इसे थोड़ी थोड़ी देर के बाद चलाते रहेंगे। इसे कवर कर देंगे, नहीं तो इसके छींटे आसपास में आएँगे। थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे, इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। अब इसमें आधा कटोरी चीनी ऐड करेंगे। चीनी को भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। आप एक बार इस हलवे को ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, ये आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसमें बहुत ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि हमें गाजर के हलवे में ज़्यादा दूध की ज़रूरत होती है या खोए की ज़रूरत होती है। इसे आप बिना दूध के भी बना सकते हैं, बिना दूध, बिना मिल्क पाउडर के भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच देसी घी और ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को फुल पे करके इसे दो मिनट लगातार चलाते हुए कुक करके इसे बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। हलवा अब हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हम इसे सर्व करेंगे। अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश करेंगे। Thank you for watching.